नमस्कार दोस्तों कैसे आप आप सभी अच्छे होंगे तो आज मैं एक वीडियो बनाना जा रहा हूं जो कभी सोचा नहीं था मुझे बनाना पड़ेगा लेकिन काफी सारे कमेंट्स आये थे मेरे वीडियो में कि क्वांट एमसी को आखिर हुआ क्या है क्वांट का हर एक फंड इतना बैदरीन परफॉर्म करते हुए आ रहा था लगातार एक साल पांट इन साल पांच साल दस साल हर एक पिरियोड में नंबर वन रहता था क्वांट का मैक्सिमम फंड क्वांट स्मॉल कैप सबसे फेमस क्या हो गया क्वांट तो लोगोई डिसकस करेंगे और कुछ एक क्या हो ही धुगा है बेसिकली कंड में क्वांट एंसी में और हम लोग को आगे जाकर करना क्या है इंवेस्टर्स को च्या अपना पैसा होल्ड करना का नहीं हूं लोग देखेंगे फोर एंड तक देखिए तो क्वांट जैसे हम लोग जानते हैं एक बहतरीन एक AMC है, यह स्टार्ट हुआ था, 2018 से टेक ओवर किया गया था, पहले एसकॉर्ट्स नाम का एक AMC था, जो के डेट फंड में पैसा लगाता था, और क्वांट ने इसको एक्कार किया 2018 में, तो 2018 से ही डेटा हम लोग के पास मेंली है, जो हम लोग देख पाएंगे, तो एक साल, तीन साल, पांच साल, दस साल, हर एक पिडियाड में क्वांट का बोल बाला था, लेकिन अचानक लास्ट सिक्स में क्वांट में कुछ ऐसा है, तहल का हुआ है कि काफी अंडर परफॉमेंस देख रहा है क्वांट में, में लास्ट 3 मन्स में, 19 आउट उट व 27 क्वांट mutual funds have underperformed with the respective benchmark, तो करीभन 80% of the funds अपने benchmark को बीट नहीं कर पहा है, तो अपरिशन में, वही कंपरिशन कीजिये, ओनली 2 funds था, Out of coins, 22 funds last year, in the past one year, last one year से बस दो funds ऐसा था कर तो जो अपने बेंचमार को बीट नहीं किया है, तो last one year से 20 funds have beaten their benchmark, but in the last three months, eight funds have managed to beat their benchmark. तो difference देखिए, पहले 20 funds बीट करता था, जो के टोटल 22 में से 20 था, अभी 27 में से बस आठ है, तो हाला देखिए अभी कॉंट का. यहां पर एक बैदरीन डेटा दिया हुआ है, from money control side, तो इनका performance दिखा रहा है, based on schemes, तो कौन-कौन से schemes देख लेते हैं, बोलो, सबसे जो popular है, quant small cap, इसका data देखिए, last three months का, इसका है fund का returns, यह benchmark का, और यह over one year, one year का है fund का और benchmark का, quant small cap, 12.59, 17.20, benchmark से, last three months में करीबन 5% से डाउ हुआ है, वहीं पर last one year का consider रहा है, तो benchmark को अच्छे खासे से बीट किया हुआ है, quant tax favor fund, जो है, इसका भी देखिए, 10% से बीट कर रहा है, इसका, 10% और इसका था 2%, यहां पर under performance देख रहा है, देखिए, 13, करीबन half हो चुका है, quant mid cap, beathering fund था एक टाइम पर, 50% था, बेंच 7% अप था, quant multi cap fund, यहां पर देखिए, 2.54, 6.95, कितना difference, बस difference नोट करते जाए, 24, करीबन 20%, 20% का difference है, फिर और कौन सा अच्छा, quant active fund, यहां पर देखिए, इसका तो सेम ही है, almost same है, हलका सा percentage बीट किया हुआ है, यहां पर भी under performance चल रहा है, quant large and mid cap, बहुत ही अच्छा है, इसका भी देखिए, under performance, 60% पहले था, one year में, और benchmark का था, 44, 16% से बीट करता था, quant infrastructure fund मेरे खुद के पास है, 9.82 है benchmark, हला कि infrastructure अभी, the entire sector is going down right now, 9.82 है अपने benchmark का, लेकिन इसका देखिए, बस 5% से काम है, पहले का देखिए, यहां पर 69% था, और benchmark का 58%, maximum quant funds are suffering, यह सब तो नह काफी funds है, पूरा तो हम लोग cover नहीं कर पाएंगे, तो में मुद्दा यही था कि काफी अन्ना-ना performance चलता है, quant के हर एक fund का, तो अभी हम लोग देख लेंगे, last 3 माहिने में, कौन-कौन सा fund बीट किया है, इस टीन, quant ESG equity fund, जो कि इतना popular ज्यादा है भी नहीं, इसने बीट क किया है अपने benchmark को, और फिर नीचे देखते है, 2.349, the quant dynamic allocation fund, यार, यह सब तो hybrid funds हो गया, सब, quant business cycle fund ने बीट किया है, और quant health के, नहीं हलका सा percentage पर बीट किया है, 1% से भी कम, और quant manufacturing ने बीट किया है, तो quant manufacturing ने बीट किया है, तो quant manufacturing ने एक कैसा fund है, अच्छा परफेंस कर रह है, तो क्योंकि IT अभी ज्यादा, से ज्यादा momentum में है, फिर भी ज्यादा return ने बीट किया है, अच्छी तरीका से बीट किया है, और last में, quant PSU ने बीट किया है, तो under performance क्यू हो रहा है, जानने से पहले, तो देख लेता है, quant small cap के बारे में, तो हम लोग आज discuss करेंगे, दो funds, quant small cap और quant mid cap, क्योंकि हर एक fund को discuss करना possible है नहीं, तो यह दोनों fund का mainly एक ही reason है, क्यों under performance चल रहा है, तो देखेंगे, तो क्राइजिल रैंक देखें, इनका 3 star दिया हुआ है, एन भी है, इनका 300 रुपए का, fund size बहतरीन fund size है, 24,529 crore, तो इसका category average जो है, करीबन 8% category average का, मनला पूरा small cap का, जितना small cap इंडस्ट्री में है, उसका 8% पैसा जाता है, quant small cap, जो के huge number है, explain ratio ठीक है, 0.64, ठीक है, अभी देख लेते है, quant का इतना बोल वाला क्यों था, quant का बोल वाला था, इसलिए, तीन साल का देखिए, rank देखिए इसका, rank within category 1, 5 years का rank within category 1, एक साल में भी rank within category 1 year 2 था, लेकिन last 6 महिने में यह नीचे आते हैं, 10 पे आया है, लेकिन अभी भी top 10 पे maintain कर रहा है, तो basically ऐसा क्यों हुआ है, quant ने एक major issue देखा था, quant में, में, जून के महिने में, जहांपे stock market का regulator, SEBI, उसने एक आड़ोप लगाया था, basically probe था, PROBE बोलता है, इसको probe था, कि Sandeep Tendon, जो quant का CEO है, उन पे आड़ोप लगाया था, कि front running का, front running का, front running का आड़ोप लगाया था, front running में मैं detail video बना के रखा हूँ, आई बटन में उपर जाके देख सकते है, वो detail में जानना चाहते है, कि front running क्या होता है, और quant कैसे affect हो था तब, अ संदीप Tendon जी, संदीप Tendon पर आड़ोप लगा था, कि जो भी stock quant खड़ीद रहा है, quant AMC खड़ीद रहा है, उसके पहले, either Sandeep Tendon या इनके relatives जो है, या फिर friends कोई, और भी anonymous account से, वोई same stocks individually खड़ीद रहे थे, ठीक है, उसके करन क्या होगा, मान लिजे, एक stock है, 10 रुप करता है, यह अगर वोई same stock खड़ीदेंगे, तो stock का price obviously उपर जाएगा, 10 से 12 हो जाएगा, 12 से 15 हो जाएगा, तो indirectly beneficial कौन हुए, जो लोग खड़ीद रहे on behalf of Sandeep Tendon, तो this is wrong, this is illegal as per se, यही front running का आड़ोप लगा था, Sandeep Tendon जी पे, तो वहां से तब तक आप देख सकते है, 2800 करोर का outflow हुआ है, net outflow 2800 का in the month of June, या पर देखे, क्वांट स्मॉल का मैनेजिंग ऐसे जाएगा, 21,423 में के महिने में 21,423 था, तब से 28% तक 28% अपना पैसा नीचे आ चुका है, मतलब लोग रिडीम कर रहे है, already, up till the final week of June, तो June का खबर है यह, अभी तक तो data नही है, latest data कितना है, अभी तक पर बढ़ चुका है, और भी जाधा, लेकिन काफी 30% रिडीम करना एक ही fund house से, एक ही scheme से, sorry, एक ही scheme से यह काफी जाधा amount हो जाता है, तो इसी के लिए high liquidity चाहिए, जब ही लोग रिडीम कर रहे है, पैसा, रिडीम करने के बाद जब तो इन्वेस्टर पैसा लोटाना पड़ेगा, यह investor 1 है, investor 2 है, investor 3 है, investor 4 है, investor 5 है, इसको भी चाहिए, रिडीम करते है, इसको भी चाहिए, इसको भी चाहिए, इसको भी चाहिए, उस वक्त यह लोग क्या किये है, already यह लोग भर-भर के large cap रखेते हैं अपने portfolio में, for stability purpose, क्योंकि इतना ज्याध redemption pressure दिखाया था, इन लोग को, on the month of June, May and June and July में भी कुछ हद तक, कि यह बहुत सारा पैसा, mid or small cap से shift करके, यह लोग भर-भर के large cap रखना स्टार्ट कर दिया, अपने portfolio में, तो हाले, इससे क्या होता है, जितना ज्याधा large cap रखोगे आप लोग, उतना growth आपका कम होगा, जो growth होता है, mainly small or mid cap stock से, तो जितना ज्याधा large cap रखोगे अपने portfolio में, उतना ज्याधा downside protection अच्छा दिखाएगा, जो market नीचे जा रहा है, उतना ज्याधा नहीं गिरेगा, जो हम लोग देख भी पा रहे है, अभी downside protection अच्छा हो गया है, quant का, लेकिन ultimately क्या हो रहा है, returns नहीं ब तो यह particular scheme 10% से उठता था पहले, ठीक है, खतारनाख भयानाख alpha था इन लोग का पहले, लेकिन अभी alpha generation में यह लोग पीछे आ रहे है, तो अभी देख लेते हैं, और details इसके बारे में, तो recently देखी, क्राइजिल रेंक कार, last year 31st December, मतलब 7-8 महीने पहले 4 star था, उसके बाद कर दिया था, March में, 5 star कर दिया था, Quant Small Cap को, 31st March, उसके बाद, अपडेटर देखिये, 31st June को 3 star, एकदम 5 star से 2 star घटा दिया, 3 star, तो कि बहुत जाधा impact किया है, Quant AMC को, इसके कारण भी, अभी हम लोग देख लेते हैं, कुछ benchmark और category average के तुलना में, तीक है, यह 6 months का data है, यह scheme है, 18.16, compared to benchmark, 21.84, तो आप लोग directly एक small cap का benchmark ले ले लेते, मतलब, small cap का index fund ले ले लेते, तो आपको 20% मिल जाता, category average, देखिये, category average 24%, यह highest नहीं है, यह category average, मतलब, सारा उपर और नीचे मिला के, average करते हुए 25%, इसको भी बिट कर रहा है, कितना, handsomely बिट कर रहा है, देखिय कितना underperformance चल रहा है, 18 to 20, वो 6% से जाधा underperformance चल रहा है, in 6 months, 3 months में देखिये, 12.59, 17.2, 17.36, difference देखिये, कितना जाधा हो गया, 1 month का देखिये, 0.53, 1.17, 1.9, बहुती जाधा difference देखने को आ रहा है, लगाता है, 6 minus है, अभी एक screenshot दिखाऊंगा, मैं आप लोग हैरान हो अभी हम लोगा consider नहीं कर सकते score, 10 साल में भी escort था, फिर भी देखिये, number 4 पे है, 5 साल, number 1, 3 साल, number 1, 2 साल, number 2, 1 year, number 6 पे आ गया, फिर भी ठीक है, YTD, number 9 out of 27, इसका पार देखिये, 1 week to 6 months, हालत देखिये इसका, 27, 27, 21, 26, इतना underperformance का में कारा हमें, देखिए, equity में 87% लगा और others में, others मतलब treasury bills वगरा, ठीक है, treasury bills cash लेखे बैठे ये लोग, कि redemption जब भी आएगा, इन लोग को stocks ना बेचना पड़े, इसके लिए cash और treasury bills में पैसा ज्यादा भर भर के, 13% पैसा, equity में ही नहीं, आप लोग सोच रहे हैं, मैं small cap में लगा रहा हूं, mid cap में लगा रहा 87% पैसा आपका बस equity market में है, बाकि सब पैसा आपका fixed instruments में लगा हूआ है, equity का 87% में भी 10% है large cap में, mid cap में 19%, तो सोच रहे है, 19 plus 10, 29, करीबन 30% पैसा आपका large cap में लगा हूआ है, इसका नाम small cap investment है, small cap fund है, हालत देखिए इसका, 35.89 only in small caps, only small cap में 36%, यहां पर others देखिए, 22.37, तो आप सोच रहे हैं कि आप small cap में लगा रहे हो, आपका देखिए, only 36 पैसा small cap में जा रहा है, mid cap में जा रहा है 18%, large cap में जा रहा है 10%, other में जा रहा है 22%, यार क्या ही बोले, क्या आपको लग रहा है, यह सेही में small cap है, is it even a small cap right now, I don't think so it is a small cap, अभी कोई small cap का अपनी category के साथ holding का comparison करते है, number of stocks देखिए 84, category average 84, same ही है, कोई equals है, number of top 5 stock, 27 to 14, कडिवन double है इसका, जाधा से जाधा से जाधा stock, जो large cap का allocation है, जाधा से जाधा यहां पर जा रहा है, top 10 stock, 42 to 24, बहुत ही जाधा है, top 3 sector weight, sector में 19.70 और 21.85, तो 2% से जाधा है, main story इस कॉलम पर है, यहां पर देखिए average market cap का size, category average का देखिए 11,000 crores, इसकीम का देखिए 81,000, मतलब सोच रहा है कितना जाधा large cap का allocation है, कि इतना जाधा market cap हो गया, इसकीम का, holdings in large cap stocks, 6, 10.06%, category average के देखिए 3.67, holdings in mid caps, 18.78, 9.86, is to category average, holding in small cap, 35% is to 51%, तो जीतना जाधा small cap और mid cap का allocation रहेगा, उतना जाधा returns बनके आएगा, हम लोग को, जो के यहाँ पर बिल्कुल ही नहीं है, यही मेन कारण है, इतना downside protection अच्छा दिखा रहा है, लेकिन returns के ममले में एकदम नीच या रहा है, नीचे चलते हैं, कौन कान सा stocks रखा है, यह updated है 31st July को, Reliance और Jio का देखिए, यह major giant companies है, इसको large भी नहीं बोल सकता है, giant companies है, holdings देखिए, 10%, 5%, 15% पैसा इन दोनों में आ गया, आपर देखिए, इस fund का returns देखिए, एक दिन का दो छोड़ देखिए, इसको मत देखिए, 1 month का देखिए, 0.50, nifty देखिए, nifty 50s, 1.52 इसका हाल देख category average तो छोड़ी दीजी, category 2% का है, 21 of 28, best in category 6.58, worst in category minus 0.96, 3 months का देखिए, 12.59, वर्स देखिए, 12.59, यह worst हो गया, 27 of 27, nifty 50, 12.22, nifty को हलका से बित किया है, benchmark 17, नहीं बित कर पारा है, 17.36 category average, नहीं बित कर पारा है, 6 months 18.16, नहीं बित कर पारा है, कुछ भी नहीं बित कर पार है, lowest है, 18.16, यहीं 18.16, worst in category, best का देखिए, 35.27, इसका alternative क्या हो सकता है, देखिए, अभी, अभी कोई अगरा fresh investment करना चाहते है, या फिर यहां से switch करना चाहते है, तो बहतरीन एक fund है, मैं हमेशा बोलते है, मेरे खुद के पास है, बंधन small cap, one of the best है, यह लगातार, दो साल, एक साल, छह महीना, तीन महीना, कुछ भी पिरियर लीजिया, नमबर वन पर परफॉर्म्स कर रहा है, यह, LIC mutual fund हालागे इसका ratio काफी हाई है, मैं इसका six months में sorting किया हूँ, 35, 31, bank of India small cap 30, महिंदम लाइफ small cap fund मेरे खुद के पास है, यह 29, Tata small cap भी अच्छा कर रहा है, 28, Invesco Nippon, इस अब का देखिए, similar हाल है, mid cap का, mid cap का होई ही, क्राइजिल रैंक इसका भी 3 है, small cap का भी 3 है, fund size हालागे इसका ठीक ठाक है, उतना ज्यादा नहीं है, as compared to small cap fund, but फिर भी ठीक है, 10,000 करोर के करीब आने को आया है, 2.45% है, category average का, तो उतना ज्यादा नहीं है, as compared to the small cap, यहां पर भी same हाला था, देखिए, quant mid cap और quant flexi cap, दोनों का outflow हुआ है, 306 करोर और 338 करोर रेस्पेक्टिवली, in the month of June, वही same article से लिया हूँ मैं, तो बहुत ज्यादा liquidity के कारण, liquidity maintain करना होगा इन लोग को, इसलिए भर-भर के पैसा transfer किया है, लोग, वान येर का देखिए, बहतर इन performance ता, 55% ये mid cap का है, nifty mid cap 50%, category 49, अराम से बीट किया हूँ है, अचनक 6 महीने का देखिए, 18%, 23%, 25%, एकदम घटिया type हो गया, 4.83, 14.53, 15.1, 1 month का 1.36, 0.98, negative 1.73 पर चल रहा है, quant mid cap, returns देखा देदा हूँ, यहां पर same story है, कोई difference नहीं है, YTD तक फिर भी, यहां पर YTD एक साल तक फिर भी ठीक था, number 6 पर था, यहां पर YTD मतलब स्टाल के स्टार्डिंग से, 17 out of 30, अच्छा नहीं है, फिर भी manageable है, बाकि सबका देखिए, 6 months, 29 out of 30, 30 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 out of 30, हर एक period में, last, यहां पर भी देखिए, story same है, equity में 88%, debt में लगा हूँ है, पैसे 12, 13% debt or cash में है, large cap का investment देखिए, 35%, mid cap का 22, small cap का 9, others में 21, तो large cap और others मिला के कितना होगे हम लोगा, 34, 44, 54, 55, point मिला के 56, 56% आपका either large cap में है, या फिर कोई debt में लगा हूआ है, ऐसा, mid cap का देखिए, 23%, यह mid cap fund है, mid cap fund में 23%, is it even a mid cap fund, any more, नहीं, quant mid cap का portfolio comparison करते है, number of stocks है 23, category average में 71, चो कि अच्छी बात है कि concentration रखा हुआ है, हला कि concentration है, फिर भी top 5 stocks में 47%, is to 17% in category average, top 10 stocks 67, 29, top 3 sector 31, 22, average market cap देखिए, category average का, same, 17,433 is to 89,000, huge market capitalization, holdings in large cap stocks, 34 is to 10, holdings in mid cap, 22 is to 43, तो category average में देखिए, यह justify कर रहा है, 44% लगा रहा है, यहाँ पर mid cap में, इसका हाल देखिए, half, एकदम directly half आ रहा है, holdings in small caps, 9.49, यहाँ पर देखिए, 19.61, तो यह category average, 44 और 20, 64% mid or small में लगा रहा है, यह कितना लगा रहा है, 23 और 10, 33%, 33 is to 64, difference देखिए, यहीं तो difference हो गया हम लोग का, कि इतना कम returns कैसे बन रहा है, तो इसका alternative देखिए, लगातार 6 महीने से sorting किया हूँ, यहाँ पर भी, मुल्तिजाल असवा, midcap fund, best of the lot at 33%, GM midcap, वहतरीन performance करते हो है, LIC, LWISE, Invesco, ITI, Sundaram, HSBC, Mahindra Manu Life, midcap, ICIC, Prudential midcap, कोर्ण के तरफ से mail आया सारे investors को, कि यह लोग क्या सोच रहा है, basically, and what is their thinking going forward, तो कुछ important points है, जो मैं note-down किया हूँ, यहाँ पर highlight किया हूँ, यह basically इन लोग का email है, तो यहाँ पर बदा रहा है कि अभी भी market में volatility काफी जारी है, implied volatility across assets, the main elevated, volatility elevated रहेगा throughout the next quarter, quarter third, 2024, में, वो जारी रहेगा, in light of perceived risks, unknown risks, geopolitical risks, यह देखे, सबसे important point है, since the last three months, the construct of our mutual funds portfolios are more skewed towards a mild risk of environment, तो यह main चीज़ है, risk of environment, तो risk of मतलब क्या होता है, stable investments, इसलिए यह लोग ज्यादा से ज्यादा cash और debt में, liquid assets में, ज्यादा से ज्यादा deal कर रहे हैं इसलिए, equity market में, equity में, stocks में, ज्यादा पैसा नहीं लगा रहे हैं, क्योंकि इन लोग का विश्वास है कि अभी market में काफी volatility जारी है, इसलिए liquid and defensive stocks में ज्यादा करके पैसा लगा रहे हैं, अभी यह लोग का कोई strategy है नहीं, कि अभी coin't वाले का कोई strategy है नहीं, के risky जो यह लोग का जाना जाता था कि risky, risk, high risk, high reward approach के लिए जाना जाता था इसलिए, इसलिए higher alpha generate करता था, लेकिन अभी यहां पर बोल रहे हैं, will offer excellent buying opportunities in the future from a long term wealth building perspective, तो short term के लिए यह लोग अभी नहीं सोच रहे हैं, this should be seen as an opportunity to build resilient rewarding portfolios, giving the foundation of strong fundamentals and improving corporate performance, तो मोटा मोटा यही समझ पा रहा हूं के, in the short term, यह लोग अपना जो भी पैसा है, they will be more skewed towards the risk of approach, risk of approach मतलब, जो के stable assets होते हैं, ज्यादा से ज्यादा, और stocks भी लेंगे तो defensive stocks में ज्यादा जाना चाहेंगे, यहां पर एक important point है, we should temper downward expectations to reasonable levels going forward, जो कौन्ट जाता था के extraordinary returns के लिए पहले, तो वो अभी temper down करने बोल रहे हैं, के नीचे लाने के बोल रहे हैं, उतना reasonable levels going forward, तो अपना जो भी expectation है, वो उसको cut down करने बता रहे हैं, short term outlook constructive है, और sector rotation will play a key important role going forward, और इंको strategy होने वाला है buy on dips, तो जब भी market में जो भी sector में नीचे आ रहा है, वहां पर dips में खरिदने का strategy बनेगा, तो mainly यह लोगा पहले रहता था कि momentum, जो भी momentum based stocks रहते थे वहां पर पैसे लागाते थे, जल्दी से जल्दी alpha generate हो सके, लेकिन इन लोगा strategy में थोड़ा सा change हुआ है, जो मैं देख पा रहा हूं कि defensive stocks pick कर रहे हैं, फिर risk of investment approach में जा रहा है, और buy on divs वगेरा यह सब पहले इन लोगा था नहीं, मुझे पता नहीं आप लोग क्या करेंगे, मैं जो करने वालो मेरा strategy क्या होगा, मैं आपकों को बता देता हूं, मेरा strategy था, Quant small cap में मेरा SIP चलता था, Quant mid cap में मेरा SIP चलता था, Quant infrastructure fund में मेरा SIP चलता था, I am closing all these SIPs for now, मैं जो भी पैसा है यहां पर, I am not going to withdraw it, मैं withdraw नहीं करने वालो हूं, withdraw no, जो भी पैसा जब तक जितना पैसा लगा हुआ है, I am keeping those money, Fresh investments मैं अगर करूं, Fresh investment, I have already got Bandhan small cap, and Mahinda Manula small cap with me, इन दोनों में से, आइदर दोनों, या फिर एक में मैं नया SIP, जो SIP Quant small cap में जाता था, I will put that same money over here, in this, Quant mid cap में जो जाता था, मेरे पास Mohitilal Oswal का, और एक mid cap fund है, यहां पर भी मैं investment start कर दूंग, SIP का जो भी amount है, यहां पर डाल दूंगा, Quant infrastructure, अभी infrastructure पुड़ा sectorी पिट रहा है, अभी recently तो, Modi government का coalition government आया है, Majority votes नहीं मिला है, मोदी जी को, तो infrastructure का काम कुछ रद हो आया है, मतलब, थोरा डाउन है, infrastructure वाला, लेकिन on the long run के लिए, infrastructure सही है, क्योंकि Quant का infrastructure है, that's why I am shifting, जो भी money था, यहां पर I'll keep the money, जो नया investment, जो भी नया SIP पर जाएगा मेरा, I'll take probably a new, sectoral fund, कौंसा सेक्टर अभी अच्छा कर रहा है, auto, FMCG, pharma, and IT, IT अच्छा करेगा after rate cut, अलड़ी अच्छा कर रहा है अभी IT, और rate cut के बाद और बी ज्यादा करने वाला है, probably I'll take one fund among all these four, इन चाड़ों में से I'll probably take one fund, तो I'm quitting all the Quant funds as of now, मेरे ख्याल से, अभी investment जीतना है, I'll keep it, probably जब Quant rebound करेगा, पता नहीं मैं सोच रहा था के, 3-2-3 महीने में rebound कर जाना चाहिए था, लेकिन बहुत ही गंदी तरीके से पिट रहा है अभी, तो मैं उठाऊंगा नहीं यहां पर पैसा, जब तक ना rebound करे, I'll be probably taking some different, यह सब तो मेरे पास अल्यडी था ही, मुतियल असवाल बंधन मैंदम अल्यडी था, and probably I'll take a new sectoral fund and invest in them, तो ऐसे करके आप लोग भी strategy बना सकते हैं, कोई भी question हुआ, कोई भी comments है, तो comment section में डाल दीजिए, I'll probably reply to you, or definitely try to answer your query, video पसंद आये guys, तो like और subscribe कर दीजिए, thank you so much for watching, have a very good day.